Hello everybody, welcome to unit one of class four. आज हम पढ़ने वाले हैं marigold की यूनिट वन क्लास फोर की, जिसका नाम है WAKE UP. ये पोयम है। पोयम कौन सी है? WAKE UP मतलब उठ जाओ। और पोयम के बाद में एक स्टोरी है, स्टोरी का नाम है NEHA'S ALARM CLOCK। Neha के बाद अपोस्ट्रोफी एस लगा, मतलब उस घड़ी पे किसका अधिकार है? नेहा का। इसको कई लोग अलार्म बोलते हैं, अलार्म गलत है, इसको क्या बोला जाता है? अलार्म। क्या बोला जाता है? अलार्म। याद रखना, alarm, it's not alarm, it's alarm. Anyways, let's go ahead, let's read and recite. Recite का मतलब ही होता पोयम को गुनगुनाना। WAKE UP, wake up, wake up मतलब उठ जाओ। It's a lovely day, oh please get up and come and play. The birds are singing in the trees and you can hear the buzzing bees. बहुत ही लवली पोयम है, एकदम सुबह ला रही है। क्लास फोर के बच्चों को उठाते हुए बोलती है WAKE UP, WAKE UP, उठ जाओ, उठ जाओ, बहुत अच्छा दिन है। प्लीज गेट अप, कृपया बिस्तर से बाहर निकलें। एंड कम एंड प्ले, आइए खेलिए। बर्ड्स आर सिंगिंग, पक्षी गा रहे हैं पेड़ पर। And you can hear the buzzing bees, आप बजिंग बीज यानी मधुमक्खियों को भी देख सकते हो, भुनभुना रही है। बजिंग मतलब गुनगुन गुनगुन करना। फिर से wake up, wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play. ये चार लाइन कॉमन है। Wake up, wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play. उठ जाओ, उठ जाओ, आओ खेलो। It is much too late to lie in bed, इतनी सुबह हो गई है, अब तुम बिस्तर पे मत सो। लाई इन बेड मतलब बिस्तर पे पड़े रहना। मच टू लेट, बहुत ज़्यादा late. So hurry up you sleepy head, जो आलसी रहता ना उसको बोलते हैं स्लीपी हेड, पड़ा रहता बिस्तर पे। Wash and dress and come on out, everyone is up and about. The cow, the horses, the ducks and the sheep, the tiniest chicken chip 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 waken up. क्या बोलता है वो? वॉश एंड ड्रेस, नहाओ तैयार हो आ जाओ। जैसे अपन बोलते हैं ना, नहाओ तैयार हो आओ, उठो नहाओ तैयार हो आओ, उसके लिए फ्रेज बना है wash and dress and come on out, चलो बाहर निकलो। Everyone is up and about, सब लोग जाग चुके हैं और काम धंधे पे लग चुके हैं। कौन कौन? काऊ, हॉर्सेस, डक्स, गाय, घोड़ा, डक मतलब बतख, एंड द शीप भेड़ वगैरह। The tiniest chicken, tiniest chicken मतलब छोटा सा चूजा, वो भी चिप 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 कर रहा है और वो भी उठ गया है। सब उठ गए, तुम भी उठ जाओ। लवली, बोलो लवली, बहुत अच्छा। बजिंग, गुर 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 करना। स्लीपी हेड, आलसी, सोने वाला। टाइनिएस्ट, सबसे छोटा। सुनना, क्वेश्चन आंसर आए हैं, मैं क्वेश्चन पढ़ूँगा, यहाँ आंसर के लिए लेके आऊँगा आपको बोर्ड पे। पहले क्वेश्चन समझो। What do you think bird say to each other in the morning? आपको क्या लगता है जब सुबह होती है तो बर्ड्स एक दूसरे को क्या बोलते हैं? क्या क्वेश्चन है? What do you think bird say to each other in the morning? अब मेरे को एक बात बताओ, कोई भी हो वो एक दूसरे को क्या बोलेगा? गुड मॉर्निंग। तो आंसर आएगा द बर्ड्स, बोलो the bird say to each other good morning. इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं या इन्वर्टेड कॉमा में भी रख सकते हैं। The bird say to each other good morning. बोलो बर्ड एक दूसरे को क्या बोलते हैं? Good morning. ये हमारा answer number one. Answer one, the bird say to each other good morning. फिर और लेके आता हूं मैं, अगला वाला आंसर लेके आता हूं, अगला वाला लेके आता हूं। पहला वाला कंप्लीट हुआ, इसको डन करूं। Let's go ahead. अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला question. Who are already awake? Who are already awake मतलब कौन पहले से जाग चुका है? बोलो कौन पहले से जाग चुका है? इसका आंसर ऐसा आएगा, पहले से कौन जाग चुका है मैं बताता हूं। चलो अब अपन पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू। सबसे पहले अपन ने देखा बर्ड क्या बोलते हैं एक दूसरे को? Good morning. Who are already awake, इसका मतलब होता है कौन पहले से ऑलरेडी जाग गया। आपको मैंने जब पढ़ाया था तभी बताया था कौन कौन जाग गया था पहले से। हाँ बोलो, the cows, horses और कौन? शेप एंड डक्स। ये लोग पहले से ही जाग चुके थे, तो बोलेंगे are already awake. Already awake मतलब पहले से जाग चुके हैं। कौन कौन? Cow, horses, sheep and ducks, ये लोग पहले से जाग चुके थे। तीसरा question, which creature wake up in the morning before the child does? वही which creature wake up in the morning before the child does, तो इसका भी आंसर यही बनेगा। कौन कौन से क्रिएचर थे तो जीत गए थे? The cows, वही ऊपर का same to same, the cows, horses, sheep and ducks, थोड़ा सा बदलेगा इसके आगे, आर द क्रीचर्स. क्या पढ़ते हैं इसको? क्रीचर्स। बोलो creatures. Wake up, the cow, ducks and sheep are the creature. Wake up before child does. ये बच्चे के पहले उठ गए थे। Wake up before the child does. बात समझ में आई क्या हुआ? इसका सिंपल सा मतलब है कि ये लोग बच्चे के उठने से पहले उठ चुके थे। ओके, लेट्स लिसन, सुनना मेरी बात। Listen to the song of the bird, say the word. Boy and bee, listen the bee sound. Big, बोलो big. Bubble, bin, bag, blue, blow, black. थोड़ा सा बी का वो थोड़ा आपको लगा रहा है जोर। गो फॉर मॉर्निंग वॉक, सुबह उठ के जाओ घूमने। Listen to the sounds you hear, जाओ, जब घूमने जाओगे तो साउंड आएगा। रसलिंग ऑफ द लीव्स, पत्तियों की गड़गड़गड़ाहट। द विंड ब्लोइंग, हवा की आवाज आएगी। द चिरपिंग ऑफ बर्ड्स, पंछियों के गाने की आवाज आएगी। द साउंड्स ऑफ फुटस्टेप्स, चलने के पैरों की आवाज आएगी। Imagine that a cow, horse and the duck and the chicken are meeting for morning meal. सोचो गाय, घोड़ा, बतख और चिकन, मुर्गी के बच्चे मिल रहे हैं काय के लिए? सुबह के खाने के लिए। वो एक दूसरे से क्या बोलेंगे? वही बोलेंगे how are you, enjoy the food. यही बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? इमेजिन करना, से aloud. Betty bought a bit of butter. Betty ने छोटा सा मक्खन लेके आया। बटर मतलब मक्खन, बिट मतलब टुकड़ा, छोटा सा। But the bit of butter that Betty bought was bitter. Bitter का मतलब होता कड़वा। बोलो बिटर का मतलब क्या होता? कड़वा। बेटी ने छोटा सा मक्खन लाया, पर वो मक्खन का टुकड़ा जो छोटा सा उसने लाया वो कड़वा था। So Betty bought some better butter. अब बेटी ने बेटर, बेटर मतलब अच्छा, बिटर मतलब कड़वा, बेटर मतलब अच्छा, बटर मतलब मक्खन। To make the bitter butter better. क्यों लेके आया? बिटर, बिटर मतलब टुकड़ा। बोलो बिटर मतलब टुकड़ा। तीन शब्द है, बिटर, बटर, बेटर। टुकड़ा, बटर मतलब मक्खन, बेटर मतलब अच्छा। देखो बिट मतलब टुकड़ा, बॉट मतलब लाना, बिटर मतलब कड़वा। याद हुए नए नए शब्द है। बिट मतलब टुकड़ा, बटर मतलब मक्खन, बॉट मतलब लाना, बिटर मतलब कड़वा। ओके, बेटर मतलब अच्छा। Let's write, let's write, let's write.
पेयर करना है आपको एंड से बट से। एंड का मतलब बोलो और, एंड का मतलब बोलो और, बट का मतलब बोलो परंतु। बोलो एंड का मतलब और, बट का मतलब परंतु। सुनना question, it is time to get up for school. सुबह हो गई स्कूल जाने के लिए। I want to sleep for some more time. सुबह हो गई और तुम सोना चाहते हो, और तुम सोना चाहते हो कि सुबह हो गई है परंतु तुम सोना चाहते हो, परंतु लगेगा कि नहीं लगेगा? तो यहाँ पे कनेक्टर क्या लग जाएगा? But. It is time to get up for school but I want to sleep for some more time. दोनों के बीच में कनेक्टर जोड़ देना बट। अगले सेंटेंस पे आ जाओ, ये वाले पे। Sheila get some chocolate for her birthday. Sheila को अपने बर्थडे के लिए कुछ क्या मिली? Chocolate. She got some new clothes too. Chocolate भी मिली और नए कपड़े भी मिले। चॉकलेट मिली परंतु नए कपड़े मिले कि चॉकलेट मिली और नए कपड़े मिले? और आएगा कि नहीं? तो यहाँ पे एंड she got को हटा देना फॉर हर बर्थडे, यहाँ से इसको she got को हटा के एंड लगा देना। She got की जगह क्या लगा देना? And. And some new clothes too. बात समझे? मतलब उसको चॉकलेट भी मिली और नए कपड़े भी मिले। कनेक्टर क्या लगेगा? A N D and. Everyone has gone to sleep, सब सो गए और मैं किताब पढ़ना चाहता हूं कि परंतु मैं किताब पढ़ना चाहता हूं। सब सो गए परंतु मैं किताब पढ़ना चाहता हूं, तो स्लीप के बाद क्या लगा देना? बट। बट में कोई सेंटेंस में फेयर बदल नहीं होता है, एंड लगाते हैं तो सब्जेक्ट को हटा के एंड लगाया जाता है। Raju plays cricket, Raju cricket खेलता है परंतु हॉकी की और हॉकी और हॉकी एंड है, तो यहां पे ही की जगह क्या लगेगा? Raju plays cricket and hockey, मतलब क्रिकेट भी खेलता है और हॉकी भी। बोलो एंड और बट से कनेक्ट करते आया कि नहीं आया? बट लगाते समय किसी सेंटेंस को काटने की जरूरत नहीं, एंड लगाते समय सब्जेक्ट को भर काटा जाता है। फिल इन the blanks, ये कंपैरेटिव पॉजिटिव सुपरलेटिव तीन डिग्री होती है। पहली वाली को बोलते हैं पॉजिटिव, दूसरी वाली को बोलते हैं कंपैरेटिव, तीसरी वाली को बोलते हैं सुपरलेटिव। ऐसी बन जाएगी, यहां से देखना। वाई आया, वाई को हटाओ, I R लगाओ, क्या लगाओ? I R, ठीक है। और फिर क्या लगाओ? I S T. Big, देखो ध्यान से देखो, बिग, जी के पहले आई है तो जी को दो बार ले आओ, बिग बिगर बिगेस्ट। जमी बात जमी, यहां पे आओ अब ये वाले पे।
लेट, लेटर, और यहाँ पे क्या जाएगा? लेटेस्ट। समझे? गुड, बेटर, बेस्ट। बोलो गुड, याद कर लो, good, better, best, late, later, latest, tiny, tinier, tiniest, big, bigger, biggest. यहाँ पे देखो ये क्या जाएगा? Lovely, lovely, lovelier, loveliest, sleepy, sleepier, और यहाँ पे क्या जाएगा? Sleepiest, S L double E P I E S T, sleepiest. बोलो इतना पूरा समझ में आया? Tiny, tinier, tiniest, big, bigger, biggest, sleepy, sleepier, sleepiest, lovely, lovelier, loveliest, late, later, latest. अब यहाँ पे देखना राउंड है, क्या जोड़ दो? ई आर, और यहाँ पे क्या जोड़ दो? ई एस टी, मतलब, मतलब ये राउंड, राउंडर, राउंडेस्ट। समझे, समझे, समझे? स्मॉल ई आर जोड़ दो, जोड़ दो, जोड़ दो, जोड़ दो, फिर क्या जोड़ दो? ई एस टी जोड़ दो, स्मॉल, स्मॉलर, स्मॉलेस्ट। याद हुआ, याद हुआ? क्या जोड़ना है? ई आर, और क्या जोड़ना है? ई एस टी। वाई आया तो वाई को हटा के क्या जोड़ना है? I R. बात खत्म, बात खत्म, बात खत्म, बात खत्म। आगे चलो, आगे चलो। NEHA'S ALARM CLOCK, बहुत अच्छे से पढ़ना। ये एक स्टोरी है जिसमें नेहा को सुबह उठाना है। अब भी होती देखते चलना। नरेटर जो बता रहा है, ring ring ring, off goes the alarm clock at six in the morning. सुबह जैसे ही छह बजते हैं अलार्म क्लॉक बजने लगती है, ट्रिंग ट्रिंग। Neha make a face and covering her ears with a pillow. Neha अपना सिर छुपा रही है, अपने कान छुपा रही है। नेहा को आवाज बिल्कुल पसंद नहीं है, वो चाहती है कि घड़ी की आवाज मेरे को नहीं आए। तकिया के लगा लिए कान पे। स्नेगल्स अंडर द वार्म, घुस गई गरम ब्लैंकेट के अंदर। But she know she has to get up, she mutters to herself. Mutter मतलब धीरे से अपने आप को बोलना, मटर मतलब धीरे से अपने आप को बोलना। क्या बोलती है वो? This alarm clock always right at six, मतलब हर सुबह छह बजे ये रिंग करना शुरू हो जाती है और मेरे को बाहर निकाल देती है बेड से। It is so unfair. Unfair मतलब ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। ओ how I would love to sleep a little longer in the morning. मैं बिल्कुल चाहती हूँ कि मैं थोड़ा ज़्यादा सोऊं। I wish this clock would forget its job sometimes. मैं चाहती हूँ कि ये घड़ी अपना काम भूल जाए थोड़ी देर के लिए। Narrator, something falls, Neha smile. Narrator बताता है कोई चीज गिरती और नेहा मुस्कुराती है। क्या बोलती है Neha? Oh my clock has fallen, मेरी घड़ी गिर गई। How happy I am, tomorrow I can get up late. घड़ी गिर गई, आवाज नहीं करेगी, कल लेट उठूंगी।
ये सोच रही है ऐसा होगा कि नहीं होगा ये गारंटी नहीं है, नेहा ऐसा सोच रही है। Next morning there is no alarm. अगली सुबह कोई अलार्म नहीं। So Neha sleeps and sleeps. The small chirpy bird. Neha सो रही थी, नेहा सो रही थी, सो रही थी, सो रही थी। छोटा सा ये आ गया बर्ड। देखो दो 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 तीन तीन, बाप रे बाप इतने सारे birds. Which come to the window still every morning found Neha still sleeping. ये पक्षियों ने देखा कि नेहा सो रही है। Birds wake up dear, wake up fast. क्या कर रही हो नेहा, उठ जाओ। Narrator, Neha gets up with a start. Neha उठ गई। Neha, oh no, if it is not the alarm clock it's bird. अगर घड़ी नहीं उठाती है तो ये बर्ड्स उठा देते हैं। Why don't this leave me alone? ये लोग मुझे तन्हा क्यों नहीं छोड़ देते? Narrator, even this wish of Neha's come true. Neha की ये ख्वाहिश भी पूरी हुई। The next morning there is not only no alarm, there is no birds. अगली सुबह ना कोई अलार्म ना कोई birds. But there is someone else who does not want her to miss the school bus. पहले घड़ी ने उठाया, दूसरे दिन बर्ड्स ने उठाया, तीसरे दिन घड़ी भी नहीं है, बर्ड्स भी नहीं है, फिर कौन उठा रहा है, कौन उठा रहा है, कौन उठा रहा है? Can you guess, can you guess? बताओ बताओ बताओ। नहीं पता, मैं बताता हूं। The big bright सन. सुबह सुबह सूर्य नारायण भगवान आ गए। नेहा उठ जाओ बेटी। ओ सूर्य की किरणें आई हैं गरम गरम। ओ my eyes, now it's the sun waking me up. क्या बताऊं मैं, कभी घड़ी कभी बर्ड्स, अब ये सूर्य देवता ने उठा दिया। Why can't he let me be. वो सूर्य देवता को बोलती है क्यों नहीं आप मुझे जाने देते हो, नहीं मुझे नहीं पसंद, आप मत आया करो सुबह। Narrator, even this wish of Neha's come true. Neha की ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई। अब ना घड़ी है, ना बर्ड्स है, ना सूर्य देवता है। Next morning the sun is behind the cloud. बदली आ गई, बदली बदली आ गई। सो नेहा स्नोर्स, ये नया शब्द लगता है मेरे को, स्नोर्स। स्नोर्स का मतलब मैं बताऊं, घुरकना, खर्राटे लेते ना अपन, उसको बोलते हैं इंग्लिश में स्नोर्स। क्या बोलते हैं? स्नोर्स। बाप रे बाप, वो खर्राटे ले रही है। अब वो ले रही है हर मदर्स वॉइस।
अब आती है नेहा की mother. WAKE UP sleepy head, उठ जा आलसी खोर। Will you miss the bus? School जाना है नहीं जाना है? Oh no, why does mother have to wake me up? अब ये मम्मी को क्या बोलूं? Narrator, there is no escape now. Neha gets up and gets ready. Neha उठी, तैयार हुई। Can you imagine what happened the next day? देखते हैं, मुझे नहीं पता, मैं कैसे इमेजिन करूं। Neha wakes up with a start. ओ भाई साहब, अगले दिन नेहा अपने आप सुबह उठ गई। ना उसकी घड़ी, ना बर्ड्स, ना सन, ना मदर। वाओ, हर वॉच से it is six, she calls out her mother. वो बोलती है माँ, who woke me up today? आज किसने उठाया? ना घड़ी, ना बर्ड्स, ना सन, ना आप, मैं अपने आप कैसे उठ गई? अब आई मम्मी की बारी। मदर स्माइल्स, उसकी मम्मा स्माइल देती है। Who else? You of course, तुम खुद उठ गए। But I was sleeping, how could I? मैं तो सो रही थी, मैं कैसे उठी? Now tell me, why do you eat your lunch every day at one in the afternoon? उसकी मम्मा बोलती है बेटा ये बताओ तुम रोज सुबह एक बजे खाना खाती हो दोपहर में? बोले हाँ, I feel hungry, मुझे एक बजे भूख लग जाती है। Why do you sleep at nine every night? रात के नौ बजे सो जाती हो? बोले हाँ, because I feel sleepy. There is a clock inside you which tells you when to eat, when to sleep and when to wake up. Neha की मम्मा बताती है नेहा तुम्हारे अंदर एक घड़ी है, वो घड़ी बताती है कि कब तुमको सोना है, कब तुमको उठना है, कब तुमको खाना है। ओ I better rush now, I don't want to miss the bus. ये बोलती है मैं जल्दी जाती हूँ, मैं बस को मिस नहीं करना चाहती हूँ। रिलैक्स, टुडे संडे, मत चिंता करो, आज संडे है। ओ हो हो। Adapted from NEHA'S ALARM CLOCK by Girja Rani Asthana. ये लिखी थी गिरजा रानी अस्थाना ने, उसकी एक आपको ग्लिम्स बताई। Snuggles, mutter, window, still, relax. Relax मतलब आराम, स्टिल मतलब वो मुँह रखता, विंडो खिड़की, मटर धीरे से बोलना, स्नगल्स किसी चीज के अंदर घुस जाना, उसको बोलते हैं स्नगल्स। रीडिंग is fun. अब भी अब भी अब भी अब भी नेहा की क्लॉक कितने बजे उठती थी सुबह? Six o'clock. What did bird say? Birds क्या बोलते हैं? WAKE UP, उठो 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 उठो। What inside, अपने अंदर क्या है? Our body clock, हमारी बॉडी की क्लॉक है जो अपने को लेके चलती है। देखना देखना, इसको बनाना है, इसको बनाना है, बहुत अच्छे से बनेगा, देखना। ये कोशिश करो, ये आप जब थोड़ा बहुत दिमाग पे जोर डालोगे तो ये बनेगा मॉर्निंग। इसको भी थोड़ा सा जोड़ दो, ये बनेगा W I N D O W. इसको भी थोड़ा जोड़ दो, ये बनेगा C L O C K clock. इसको भी जोड़ दो, ये बनेगा ए L alarm, A L A R M, क्या बनेगा? अलार्म। ये मैं जानबूझ के छोड़ रहा हूं, आप कमेंट में बताना ये क्या बनेगा। हिंट दे देता हूं, एस से शुरुआत होगी। Okay, let's listen and talk, सुनो और बोलो। Listen the sound when you are on your way to school. जब आप स्कूल जाते हो तो कौन कौन से साउंड आते हैं बताते चलो। साउंड you hear, इसका yes. Sound your friend heard, yes. लड़की की आवाज, टॉकिंग, लड़की की आवाज आती कि नहीं आती? ट्री, लीव्स, लीव्स की आवाज आएगी कि नहीं आएगी? इसमें किसकी आवाज आएगी? लीव्स की। इसमें बर्ड्स, चिरप, बर्ड्स क्या करेंगे? C H I double R U P, chirrup. और ये कौन है? ये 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 माइक, इसकी आवाज भी आ सकती है, लाउड वॉइस भी आ सकती है। ये सब साउंड आपको मिलने वाला है। If there is no clock, अगर आपके घर में क्लॉक नहीं है, how will you wake up? By sun rays, by sun rays और बर्ड्स। जैसे वो नेहा उठी थी ना सन से या बर्ड से, तो अगर क्लॉक नहीं रहेगी तो कौन उठाएगा? सन रे या birds. Will you continue to sleep और no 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 no, I won't sleep. सुबह तो काम करने की है, सोने की है क्या? Knowing the time during the day, कहाँ कहाँ से टाइम पता चलता है? क्लॉक, सन और, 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 और दो ही चीज है, या तो क्लॉक से टाइम पता चलता है या तो सन से टाइम पता चलता है। वर्ड्स फाइंडिंग, यहाँ पे आपको ढूंढना है मदर। ये देखो उसने ढूंढ के दिया M O T H E R mother. अब अपने को देखना है B I R D S birds. पहली नजर में मुझे बर्ड्स मिल गया। अब अपने को ढूंढना है क्लॉक। ढूंढने का आसान तरीका देखो, ये मदर को और ये बर्ड को अंडरलाइन करना, मैं क्लॉक पे जा रहा हूँ। आसान तरीका क्या है बताऊं, बस ऐसा शब्द देखो जिसकी शुरुआत किससे हो रही है, सी से। देखो ये सी नहीं जमा, फिर और आगे आके देखो सी, बस किसको देखो सी। ये देखो C L O C K clock, बना कि नहीं बना? अरे बोलो ना हाँ, नहीं बना तो ये देखो, ये देखो, ये देखो, सी एल ओ सी के, ये क्लॉक बनेगा कि नहीं बनेगा? ऐसा बना कि नहीं बना? मॉर्निंग, हॉलीडे, हंग्री, ये सब ढूंढ डालेंगे अपन, बस आप देखते चलना। बोलो किसको ढूंढना है? मॉर्निंग, हॉलीडे, हंग्री। अब भी ढूंढते हैं, इधर आओ इधर आओ, बस शुरुआत करो किससे, एम से। तो देखो M O R N I N G morning बना कि नहीं बना? अरे बोलो ना हाँ, बन रहा कि नहीं बन रहा? उसके बाद में ये Sunday, S U N D A Y, Sunday बना कि नहीं बना? फिर क्या देखना है, और ऊपर देखता हूं मैं, संडे हो गया, क्लॉक हो गया, अलार्म हो गया।
हॉलीडे और हंगरी, एच एच वाला देखना है बस। ये देखो, ये एच पकड़ के लाया तो ये क्या आ गया? हॉलीडे। ऐसी एक और एच को पकड़ के लाऊंगा तो क्या आ जाएगा? हंगरी। बस मेरी निगाह एच पे जा रही है, जहां पे मेरे को क्या दिखेगा? एच। मैं उसको एकदम शांति से ढूंढने वाला हूं। H U N G R Y, ये दिख गया मेरे को हंगरी। बोलो पूरा दिखा कि नहीं दिखा? अरे बोलो ना, हाँ दिखा ना। तो ये हो गया अपना पूरा का पूरा काम तमाम। इसको जोर से बोलो, आउट, मैटर। जब कोई मसला हो जाता तो उसको बोलते हैं इंग्लिश में मैटर। चिल्ला चोट को बोलते चैटर। शटल बंद करने को बोलते शटर। पकड़ने को बोलते कॉट। कैच भी बोलते, कॉट भी बोलते। कैच मतलब पकड़ना, कैच के सेकंड फॉर्म में कॉट। बॉट मतलब लाना। टिक टॉक घड़ी की बात है। टिक टैक टिप टिन टंग डिंग डंग डिंग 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 डिंग। हो गया हो गया हो गया। ओहो रुको बचाए। Who said, किसने किससे कहा? WAKE UP dear, WAKE UP fast. किसने बोला था? किसको बोला था? बर्ड्स ने बोला था। किसको बोला था? नेहा को बोला था। माँ, who wake me up today, ये किसने बोला था? नेहा ने बोला था। किसको बोला था? मदर को बोला था। Why do you sleep at night, ये किसने बोला था? मदर ने बोला था। किसको बोला था? नेहा को बोला था। हो गया हो गया हो गया। हेल्प बॉक्स है वॉज और वर। मेरे साथ बस दो चीज सीख लो, वॉज वर में कभी दिक्कत नहीं करोगे। बोलो सिंगुलर तो वॉज, बोलो प्लूरल तो वर। अगर प्लूरल तो वर, याद रखना। बोलो प्लूरल है सब्जेक्ट तो वर, सिंगुलर है तो वॉज। अब भी, अब भी पूरा लगाऊंगे, आप खुद ही बोलोगे। राम सिंगुलर है कि नहीं? इधर सेंटेंस से कोई मतलब ही मत रखना। बोलो राम सिंगुलर है कि नहीं, तो राम के साथ क्या लगेगा? वॉज। काउस प्लूरल है कि नहीं, तो क्या लगेगा? वर। ट्वाइस प्लूरल है ना, तो क्या लगेगा? वर। फ्रॉक सिंगुलर है तो क्या लगेगा? वॉज। मार्केट सिंगुलर है तो क्या लगेगा? वॉज। याद हुआ कि नहीं हुआ? अरे बोलो ना, याद हुआ ना। राम के साथ क्या लगेगा? Was. Ram was a good football player. Ram एक अच्छा फुटबॉल का खिलाड़ी है। The cows, बहुत सारी काउज है इसलिए क्या लगेगा? Were. Grazing in the field, गाय घास चर रही है। My toys, एक से ज्यादा इसलिए क्या लगेगा? वर। टूट गए टूट गए। The frock, मतलब उसकी फ्रॉक है, सिंगुलर है तो क्या लग जाएगा? वॉज। मार्केट भी सिंगुलर है तो क्या लग जाएगा? वॉज। बोलो सिंगुलर है तो वॉज, प्लूरल है तो वर। चाइल्ड का प्लूरल है चिल्ड्रन, इसलिए क्या लगेगा? वर। फ्लावर्स एक से ज्यादा इसलिए क्या लगेगा? वर। वेस का मतलब होता है फूलदान।
यहां से देखना, Yesterday I lost a book, कल मेरी एक किताब चली गई थी। I looked it everywhere, I look dash the door, दरवाजे के पीछे देखोगे कि नहीं, इसलिए क्या आएगा? Behind. I look dash a cupboard, cupboard के अंदर देखा ना, तो क्या आएगा? इनसाइड। देखो देखो, दरवाजे के पीछे इसलिए क्या आएगा? बिहाइंड। इसके अंदर है इसलिए क्या आएगा? इनसाइड। बोलो ना, बोलो बोलो, इनसाइड भी हो गया, बिहाइंड भी हो गया। Under, pull out, called out. I look dash a bed, पलंग के नीचे इसलिए क्या आएगा? अंडर। अब कुछ कहीं नहीं दिखा तो आप बुलाओगे किसी को, बुलाने को क्या बोलते? कॉल्ड आउट। और कोई खींच के देगा, निकाल के देगा तो उसको क्या बोलेंगे? पुल्ड आउट। बोलो, बिहाइंड मतलब पीछे, कॉल आउट मतलब बुलाना, पुल आउट मतलब खींच के निकालना। समझो क्या हुआ, लड़की की किताब खो गई, उसने दरवाजे के पीछे देखा, इसलिए क्या आएगा? बिहाइंड। इसके अंदर देखा कपबोर्ड के, इसलिए क्या आएगा? इनसाइड। पलंग के नीचे देखा, इसलिए क्या आएगा? अंडर। बोलो समझे? Behind, under, inside. Pull out, called out, बुलाना। बोलो कॉल्ड आउट मतलब बुलाना, कुत्ते को बुलाया इसलिए क्या आएगा? कॉल आउट। खींच के निकालना, क्या बोलते हैं? खींच के निकालना, तो क्या बोलते हैं? पुल आउट। इसने कुत्ते को बुलाया, शेरू, शेरू ने निकाला तो पुल आउट। खत्म। यहां पर हमारी यूनिट वन होती है कंप्लीट। इसमें आपको जो सेंटेंस बनाना वो लिख लेना, सेंटेंस जैसा आप चाहो वो लिख लेना, साउंड वो सब आपको जो करना। क्लॉक का दूसरा नाम है वॉच, यहाँ पे पिक्चर बना देना उसकी दूसरी वाली घड़ी की, ऐसी पिक्चर जैसी आप चाहो वैसी पिक्चर बना देना घड़ी की। ये जो डायलर रहता है ना वो बना देना, ऐसे दो तीन कांटे बना देना, यहाँ पे घड़ी है, ठीक है। बाकी जो करना कर दो, उसमें उतना कुछ खास नहीं है। मॉर्निंग में क्या क्या दिखता है बोलो? सन दिखते हैं, और बोलो क्या दिखता है? बर्ड्स दिखते हैं, और बोलो क्या दिखता है? ट्रीज दिखती है, और क्या आता है? Fresh flowers, F L O W E R S, fresh air भी लिख सकते हैं। और क्या दिखता है? फ्लावर्स दिखता है। और क्या दिखता है? प्लीजेंट, सब कुछ बहुत खुश दिखता है, हैप्पी वैप्पी चीजें आपको दिखती है। इसी के साथ हमारी यूनिट वन होती है complete. Thank you so much for supporting and watching the.